आप देख रहे हैं Raftar News UP. युवक को गंभीर रूप से मारपीट कर किया घायल, मुकदमा हुआ दर्ज। आपको बता दें पूरा मामला है आजमगढ़ जनपद के रौनापार स्थानीय थाना क्षेत्र के मिठाई लाल चौहान पुत्र स्वर्गीय मुरली चौहान ग्राम हैदराबाद रौनापार थाना के निवासी हैं। एक अगस्त को शाम चार बजे करीब टहलने के लिए जा रहे थे। उसी समय विपक्षी भोरिक यादव पुत्र लालचंद यादव से कहा सुनी होने लगी। इसी बीच तीन लोग अज्ञात वाहन से आए और मिठाई लाल चौहान पुत्र स्वर्गीय मुरली चौहान को बुरी तरह से मारपीट कर घायल कर दिया। इसी दौरान घायल को जिला अस्पताल भर्ती कराया गया, जहां उसकी इलाज चल रही है। इसी के संदर्भ में घायल के पुत्र के द्वारा थाने पर तहरीर दिया गया, मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है। आप देखते रहते हैं। धन्यवाद।
क्या नाम है?
जवाहिर चौहान।
क्या समस्या है?
आप भोरी के या तो बांधे पे आया लोग दारू शराब पी करके वो लोग मरवा दिए बहुत बुरी तरह से। और ईंटा सोलिंग पर ले आ करके सुता करके लोग तीन लोग बदमाश से मार करके या कपार फाड़ दिए और जबड़ा जो मुँह का वो तोड़ दिए और तोड़ने के बाद सीना तोड़ दिए ईंटा से खून दिए और उसके बाद बाँह में मार के पखुरा लोग तोड़ दिए और मुगल समझ के तीन बदमाश लोग ऊखी में फेंक करके लोग भाग गए।
किसको किसको मारे?
मिठाई चौहान के मारे।
मिठाई चौहान कौन है आपके?
हमारे भाई साहब हैं।
तो इसके बाद आगे क्या हुआ?
आगे मैंने फ़ोन किया है सौ नंबर पर और एक सौ आठ पर तो एंबुलेंस आई और उसके बाद बला हरैया बिलैया ब्लाक पर ले गए। वहाँ डॉक्टर रिफर कर दिया। उसके बाद कल जिला लेके चले जाओ, यहाँ कुछ सुविधा नहीं हो पाएगी। जिला तो हम लोग दस, साढ़े दस बजे रात के जिला पर लेके चले गए, हॉस्पिटल, सदर हॉस्पिटल।
और उसके बाद क्या हुआ?
और उसके बाद इमरजेंसी सेवा में उनका इलाज हुआ और उसके बाद इलाज होने के बाद जो है कि मुँह जबड़ा तोड़ दिए हैं। उसके बाद न कुछ खा रहा है, न पी रहा है, सांसा चल रही है और उसके बाद जो है कि मरले के पगार पे आ गए हैं।
यह घटना कब की है?
यह पहली तारीख के है।
और रपट हुई है?
हाँ रपट जी हुई है, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है भाई।
सुनवाई नहीं हो रही है तो आगे अब क्या करेंगे?
अब वह जिला पर कप्तान साहब कहने अपना दरख्वास्त देंगे। अब।
ठीक।